हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे फरवरी मंथ के उत्तराखंड करंट अफेयर्स के बारे में। जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमारी करंट अफेयर्स की सीरीज मंथली चलती है, जिसे हम 2018 से कंटिन्यू कर रहे हैं। तो आज की वीडियो में हम फरवरी 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स के बारे में बात करेंगे, जो कि आगामी आपके UKSSSC तथा UKPSC के सभी एग्जाम जो कि होने वाले हैं, पटवारी, लेखपाल, बंदी रक्षक, एसआई, पुलिस, इसी के साथ साथ में अपर पीसीएस का एग्जाम पेपर होना है, आरओ एआरओ के एग्जाम पेपर होने हैं। तो सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण ये करंट अफेयर्स है, जिसमें उत्तराखंड पूछा जाता है। तो इससे पहले के करंट अफेयर्स की वीडियो अगर आप लोगों ने नहीं देखी है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जाके प्लेलिस्ट पर जाकर के करंट अफेयर्स वाला एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, उस पर जाकर पुरानी सभी वीडियोज़ को देख सकते हैं। और इसी के साथ साथ हमारे चैनल पर आपको उत्तराखंड जीके तथा हिंदी की विस्तृत कक्षाएं भी मिल जाती हैं। अगर आप उन्हें भी देखना चाहते हैं तो चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हैं। और अगर आप उत्तराखंड के आगामी एग्जाम से तो उत्तराखंड और हिंदी के कंप्लीट ऑनलाइन कोर्स से जुड़ना चाहते हैं या फिर किसी भी प्रैक्टिस सेट के बैच से जुड़ना चाहते हैं तो प्ले स्टोर से हमारी application Uttarakhand GK very easy trick को डाउनलोड करके जुड़ सकते हैं। और फ्री में भी वहाँ पे बहुत सारे टेस्टेस अवेलेबल है, 15 से 20 आपको फ्री मॉक टेस्टेस वहाँ पे मिल जाते हैं, आप उन्हें भी अटैम्प्ट कर सकते हैं जो भी UKSSSC की तैयारी कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज की इस वीडियो को। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ में भी वीडियो को जरूर शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, राष्ट्रीय शीतकालीन स्कीइंग खेल प्रतियोगिता 2022 का आयोजन उत्तराखंड में कहाँ किया गया है? तो राष्ट्रीय शीतकालीन स्कीइंग खेल प्रतियोगिता 2022 का आयोजन उत्तराखंड में औली चमोली में किया गया है। और यह 3 दिवसीय खेल प्रतियोगिता का आयोजन 7 फरवरी 2022 से लेकर के 10 फरवरी 2022 तक किया गया था। तो महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, राष्ट्रीय शीतकालीन स्कीइंग खेल प्रतियोगिता या राष्ट्रीय शीतकालीन स्कीइंग प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ किया गया? औली चमोली में किया गया। कब से कब तक? 7 फरवरी से लेकर 10 फरवरी तक। अगला हमारा दूसरा प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रहा अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? तो हाल ही में चर्चाओं में रहा अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर का निर्माण उत्तराखंड के नैनीताल जनपद में स्थित हल्द्वानी के गौलापार नामक स्थान पर किया जा रहा है। कहाँ पे किया जा रहा है? गौलापार हल्द्वानी में किया जा रहा है। और कौन से जनपद में यह स्थित है? यह नैनीताल जनपद में स्थित है। और अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर बन रहा है कहाँ पे? गौलापार हल्द्वानी में, ठीक है, जो कि नैनीताल जनपद में पड़ता है। तो कभी कभी हो सकता है एग्जाम में प्रश्न बन ले कि अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर का निर्माण उत्तराखंड के किस जनपद में किया जा रहा है, तो जनपद पूछेगा तो नैनीताल और लोकेशन पूछेगा तो गौलापार हल्द्वानी। अगला हमारा प्रश्न है, a little book of India celebrating 75 years of independence नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो a little book of India celebrating 75 years of independence पुस्तक के लेखक हैं रस्किन बॉन्ड। कौन है? रस्किन बॉन्ड जी हैं। और रस्किन बॉन्ड जी की काफ़ी सारी बुक्स पहले UKSSSC और UKPSC के द्वारा एग्जाम्स में पूछी जा चुकी हैं। और रस्किन बॉन्ड के बारे में अगर आपको ज़्यादा चीज़ें जाननी है दोस्तों तो उत्तराखंड की जो हमारी पोस्टमार्टम क्लासेज हैं आप उनको डिक्लेयरली फॉलो कर लीजिएगा। एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण वो क्लासेज हैं।
99 पार्ट्स हम उस सीरीज में करवा चुके हैं और उत्तराखंड जीके का करीबन करीब 70 टू 80% सिलेबस आपका उन वीडियो से कवर अप हो जाता है। तो रस्किन बॉन्ड जी के बारे में आपको एक से दो चीज़ें बतानी है, क्योंकि पहले आपको बहुत बार इनके बारे में पढ़ाया जा चुका है कि रस्किन बॉन्ड जी की डेट ऑफ बर्थ क्या है, यानी कि इनका जन्म कब हुआ था, कहाँ हुआ था, और इनके कुछ 3 से 4 फेमस बुक्स के बारे में आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और यह बुक भी याद रख लेनी है, a little book of India celebrating 75 years of independence, इसके लेखक हैं रस्किन बॉन्ड। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों कि हाल ही में जारी उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आंकड़ों के अनुसार देश में सबसे ज़्यादा महंगाई वाले 10 राज्यों में उत्तराखंड का कौन सा स्थान है? तो हाल ही में जो उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आंकड़े जारी किए गए हैं, इसके अनुसार देश में सबसे ज़्यादा महंगाई वाले 10 राज्यों में उत्तराखंड राज्य का स्थान है कौन सा? 8वें स्थान पर है हमारा उत्तराखंड राज्य, यानी कि उत्तराखंड राज्य में 8वें नंबर पर सबसे अधिक महंगाई है उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के अनुसार। ये आपको याद रखना है दोस्तों। अभी वर्तमान में हमारे कितने राज्य तथा कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं, यह दोस्तों एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है जो कि एग्जाम में पूछा जाता है। तो 28 राज्य तथा 9 केंद्र शासित, 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। कितने? 28 राज्य तथा 8 केंद्र शासित प्रदेश अभी हमारे वर्तमान में हैं, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है, चार धाम सड़क चौड़ीकरण परियोजना का संबंध किस समिति से है? जो चार धाम सड़क चौड़ीकरण का जो कार्य चल रहा है दोस्तों, इस परियोजना का संबंध है रवि चोपड़ा समिति से। कौन है? रवि चोपड़ा समिति से इसका संबंध है, क्योंकि रवि चोपड़ा इस समिति के अध्यक्ष हैं, इसलिए चार धाम सड़क चौड़ीकरण जो परियोजना है इसका संबंध किससे है? रवि चोपड़ा समिति से है। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों कि हाल ही में 10वां गंगा क्याक महोत्सव 2022, क्या 10वां गंगा क्याक महोत्सव 2022 का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो अगर आयोजन पूछेगा तो आयोजन किया गया दोस्तों कहाँ पे? ऋषिकेश देहरादून जनपद में। और ऋषिकेश देहरादून जनपद में जो आपका फूलचट्टी नामक स्थान है, फूलचट्टी, वहाँ पर को 10वां गंगा क्याक महोत्सव 2022 का आयोजन किया गया है। और कब से कब तक यह किया गया था? तो 17 फरवरी 2022 से लेकर के 19 फरवरी 2022 के मध्य में इस 10वें गंगा क्याक महोत्सव 2022 का आयोजन यहाँ पर किया गया था। तो चलिए आप प्रश्न के ऊपर बात कर लेते हैं कि 10वां गंगा क्याक महोत्सव 2022 में किसने ओवरऑल क्याकिंग चैंपियन का खिताब जीता है? तो क्याकिंग चैंपियन का खिताब इसमें जीता है महिला वर्ग में प्रियंका राणा ने तथा पुरुष वर्ग में किसने? अमित थापा ने। और इसका आयोजन कहाँ पे हुआ था? 10वां गंगा क्याक महोत्सव का आयोजन लक्ष्मण झूला नीलकंठ मार्ग पर हेवल और गंगा नदी के संगम पर स्थित फूलचट्टी में गंगा के गोल्फ कोर्स रैपिड में गंगा क्याक महोत्सव 2022 का शुभारंभ किया गया है, जो कि 17 फरवरी से लेकर के 19 फरवरी तक आयोजन किया गया था। क्या 10वां गंगा क्याक महोत्सव ऋषिकेश, आप याद रख सकते हैं ऋषिकेश के फूलचट्टी नामक स्थान पे, जहाँ पे हेवल और गंगा नदी का संगम होता है, वहाँ पर को इसका आयोजन किया गया था। और महिला वर्ग में प्रियंका राणा जी ने क्याकिंग चैंपियन का खिताब जीता है और पुरुष वर्ग में अमित थापा ने क्याकिंग चैंपियन का खिताब जीता है। अगला हमारा प्रश्न है कि हाल ही में उत्तराखंड सरकार ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो हाल ही में उत्तराखंड सरकार के द्वारा अक्षय कुमार को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया। किसे? अक्षय कुमार को। अगला हमारा प्रश्न है, हाल ही में राज्य में विज्ञान महोत्सव का आयोजन किया गया था, तो कब किया गया था? तो उत्तराखंड राज्य में विज्ञान महोत्सव का आयोजन किया गया 22 फरवरी 2022 को। और उत्तराखंड में विज्ञान धाम या साइंस सिटी के नाम से कौन से शहर को जाना जाता है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि विज्ञान धाम या साइंस सिटी किसे कहते हैं उत्तराखंड की, आप बताइएगा। और विज्ञान उत्सव का आयोजन कब किया गया? 22 फरवरी 2022 को उत्तराखंड राज्य में विज्ञान उत्सव का आयोजन किया गया था। अगला हमारा प्रश्न है कि हाल ही में उत्तराखंड में कौन सी विधानसभा के चुनाव हुए हैं? तो हाल ही में दोस्तों उत्तराखंड में पांचवी विधानसभा के चुनाव हुए हैं। अभी तक चार चुनाव हो चुके थे। पहली विधानसभा के चुनाव 2002 में हुए थे, दूसरी विधानसभा के चुनाव 2007 में हुए थे, तीसरी विधानसभा के चुनाव आपके 2013 में हुए थे, सॉरी 2012 में हुए थे, चौथी विधानसभा के चुनाव आपके 2017 में हुए थे और पांचवीं विधानसभा के चुनाव अभी 2022 में हुए हैं। और किस तिथि को मतदान हुआ है दोस्तों, ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। तो 14 फरवरी 2022, 14 फरवरी 2022 को पांचवी विधानसभा चुनाव के लिए मतदान किया गया है। और इस बार के चुनाव में मतदान प्रतिशत कितना रहा है दोस्तों? तो पैंसठ दशमलव पाँच छः प्रतिशत रहा है। कितना? पैंसठ दशमलव पाँच छः प्रतिशत। और कितनी विधानसभा की सीटें हैं उत्तराखंड राज्य में, ये भी आपको याद रखना है। तो सत्तर दोस्तों विधानसभा की सीटें हैं। पहले कितनी थी? टोटल इकहत्तर थी, क्योंकि सत्तर तो निर्वाचित थी और एक मनोनीत थी, लेकिन मनोनीत वाली सीट को अब दोस्तों खत्म कर दिया गया है। एंग्लो इंडियन का जो मनोनयन था वह खत्म हो गया है, उनके आरक्षण को समाप्त कर दिया गया है। इसलिए उत्तराखंड राज्य में विधानसभा की कुल सीटें कितनी हैं? सत्तर सीटें हैं, जिसमें से तेरह सीटें एससी हेतु यानी कि अनुसूचित जाति हेतु आरक्षित हैं और दो सीटें एसटी हेतु यानी कि अनुसूचित जनजाति हेतु आरक्षित हैं। तो याद रखना है आपको कि हाल ही में उत्तराखंड राज्य में कौन सी विधानसभा के चुनाव हुए हैं? तो पांचवी विधानसभा के चुनाव हुए हैं। और इसका मतदान कब किया गया था? तो मतदान हुआ था दोस्तों कब? चौदह फरवरी 2022 को, वैलेंटाइन डे के दिन। और इसका रिजल्ट कब आने वाला है? दस मार्च 2022 को पता लग जाएगा कि इसका रिजल्ट और किसकी सरकार अभी बनने वाली है। अगला हमारा प्रश्न है कि पांचवी उत्तराखंड विधानसभा के चुनाव में कुल कितना मतदान प्रतिशत था? तो मतदान प्रतिशत कुल था कितना? पैंसठ दशमलव पाँच छः प्रतिशत और चौदह फरवरी को मतदान हुआ था। अगला हमारा प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य में उच्च शिक्षा निदेशालय कहाँ पर स्थित है? सबसे पहले आपको याद रखना है, तो उच्च शिक्षा निदेशालय हमारा हल्द्वानी में स्थित है। यह प्रश्न एग्जाम में पूछा जा चुका है, जो पुलिस रैंकर का एग्जाम हुआ था वहाँ पे कि उच्च शिक्षा निदेशालय कहाँ स्थित है, तो हल्द्वानी में स्थित है। तो प्रश्न क्या है कि उच्च शिक्षा निदेशालय हल्द्वानी के नए निदेशक या निर्देशक किसे नियुक्त किया गया है? तो उच्च शिक्षा निदेशालय हल्द्वानी का नया निदेशक नियुक्त किया गया किसे? डॉक्टर संदीप शर्मा जी को। किसे? डॉक्टर संदीप शर्मा जी को। अगला हमारा प्रश्न ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये पूछा जा सकता है एग्जाम में कि उत्तराखंड के कितने बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो उत्तराखंड के दो बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। कौन कौन है ये दो? अनुराग रमोला और शिवम रावत। रमोला और रावत, आपको याद रखना है, अनुराग रमोला और शिवम रावत को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अगला हमारा प्रश्न है, किस संस्थान के द्वारा मौसम संबंधी जानकारी उपलब्ध कराने के लिए किसान ऐप को लॉन्च किया गया है? तो आईआईटी रुड़की के द्वारा मौसम संबंधी जानकारी उपलब्ध कराने के लिए किसान एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया। कौन सी एप्लीकेशन? किसान एप्लीकेशन। तो प्रश्न ये भी बन सकता है कि आईआईटी रुड़की के द्वारा मौसम संबंधी जानकारी है तो कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है? किसान ऐप लॉन्च किया गया है। अब आईआईटी रुड़की के बारे में दोस्तों आप लोगों को बताना है कि आईआईटी रुड़की की स्थापना कब हुई थी और इसे आईआईटी का दर्जा कब दिया गया। ये भी प्रश्न बहुत बार एग्जाम में पूछा गया कि आईआईटी का दर्जा कब दिया गया। इन दोनों प्रश्नों के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताने हैं। बहुत बार आप लोगों को बता रखा हूँ, ये करंट अफेयर्स में भी बताया हुआ है और पोस्टमार्टम क्लासेस में भी बताया हुआ है और डिटेल्स में जब हम टॉपिक वाइज चीज़ें पढ़ते हैं वहाँ पर भी आपको बहुत बार ये मैंने बताया हुआ है, तो आपको ये ध्यान से कमेंट बॉक्स में जरूर रिप्लाई करना है। अगला प्रश्न है, किस मठ का नाम परिवर्तित करके ज्योतिर्मठ रखा गया है? तो जोशी मठ का नाम परिवर्तित करके दोस्तों ज्योतिर्मठ रखा गया है। किसका? जोशी मठ का नाम परिवर्तित करके ज्योतिर्मठ रखा गया है। और ये जोशी मठ कहाँ पड़ता है? चमोली जनपद में पड़ता है, सभी लोगों को पता होगा। अगला हमारा प्रश्न है, एनसीईआरटी के नए निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो एनसीईआरटी का नया निदेशक दोस्तों किसे नियुक्त किया गया है? दिनेश प्रसाद सकलानी जी को एनसीईआरटी का नया निदेशक नियुक्त किया गया है। यह प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछा जा सकता है। और जो हमारे दिनेश प्रसाद सकलानी जी हैं, यह हेमवती नंदन बहुगुणा विश्वविद्यालय के इतिहास के प्रोफेसर थे और इन्हें हाल ही में एनसीईआरटी का नया निदेशक नियुक्त किया गया है। और एनसीईआरटी की स्थापना कब हुई थी? 1961 में हमारी एनसीईआरटी की स्थापना हुई थी। अगला हमारा प्रश्न है, किस राज्य सरकार के द्वारा उत्तरांचल उत्थान परिषद को नानाजी देशमुख राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा उत्तरांचल उत्थान परिषद को नानाजी देशमुख राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया। किसके द्वारा? मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा। तो प्रश्न इस प्रकार से बन सकता है कि मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा किसे नानाजी देशमुख राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो उत्तरांचल उत्थान परिषद को किया गया है। अब एक और प्रश्न यहाँ पे पूछना चाहूँगा मैं, काफ़ी सारे प्रश्न आज आप लोग से पूछ लिए हैं कि उत्तरांचल उत्थान परिषद की स्थापना कब हुई थी और किसके द्वारा की गई थी, कमेंट बॉक्स में बताना है आपको ये, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है कि राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान एनआईटी कहाँ पे स्थित है? सबसे पहली बात आती है कि राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ पर स्थित है या national institute of technology Uttarakhand में कहाँ पर स्थित है? तो श्रीनगर में स्थित है क्या NIT, national institute of technology या राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान। एग्जाम में प्रश्न पूछा चुका है, कहाँ स्थित है? श्रीनगर पौड़ी गढ़वाल जनपद में स्थित है। का नया निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो प्रोफेसर ललित अवस्थी जी को N C sorry N I T यानी कि राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान या नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी का नया निदेशक नियुक्त किया गया है। तो ये दोनों नाम, एनसीईआरटी का नया निदेशक किसे वो किया गया? सकलानी जी को, ठीक है। और एनआईटी का नया निदेशक किसे नियुक्त किया गया? अवस्थी जी को, ललित अवस्थी जी को। अगला हमारा प्रश्न है कि ऑपरेशन गंगा का संबंध किससे है? तो ऑपरेशन गंगा काफ़ी फेमस है, काफ़ी चर्चित है, आजकल डेली आप न्यूज़पेपर से इसके बारे में पढ़ रहे हैं। यूक्रेन में फंसे हुए भारतीयों को निकालने के लिए चलाया गया अभियान है क्या? ऑपरेशन गंगा। तो ऑपरेशन गंगा अभियान का संबंध किससे है? यूक्रेन में जो भी भारतीय फंसे हुए भारतीय छात्र या भारतीय लोग जो यूक्रेन में रहते हैं, तो उन्हें वहाँ से वापस लाने के लिए या भारत वापस लाने के लिए जो अभियान चलाया गया उसका नाम है ऑपरेशन गंगा।
अगला हमारा प्रश्न है पंद्रहवां E S P N Cricinfo, पंद्रहवां E S P N Cricinfo का सर्वश्रेष्ठ टेस्ट बैटिंग अवार्ड 2021 किसे प्रदान किया गया है? तो उत्तराखंड के ही रुड़की के निवासी ऋषभ पंत, जिनका संबंध किससे, क्रिकेट से है, उन्हें पंद्रहवां E S P N Cricinfo का सर्वश्रेष्ठ टेस्ट बैटिंग अवार्ड 2021 पुरस्कार प्रदान किया गया है। किसे? ऋषभ पंत को, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है कि प्रदेश के जीडीपी यानी कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट या फिर सकल घरेलू उत्पाद में पर्यटन का कितना प्रतिशत योगदान है? तो प्रदेश के सकल घरेलू उत्पाद में पर्यटन का योगदान है हमारा कितना, पंद्रह दशमलव चार पाँच प्रतिशत। अभी हाल ही में न्यूज़पेपर्स में इसके बारे में आया था, तो इसलिए यहाँ पे क्वेश्चन इंक्लूड कर दिया है। अगला हमारा प्रश्न है कि राज्य सरकार के द्वारा जो एंटी पोचिंग अभियान चलाया गया है यह किस जीव के संरक्षण के लिए चलाया गया है? तो उत्तराखंड सरकार के द्वारा एंटी पोचिंग अभियान बाघ के संरक्षण के लिए चलाया गया अभियान है। क्या? एंटी पोचिंग अभियान याद रखना है। तो एंटी पोचिंग अभियान का संबंध किससे है? बाघ से है। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों कि P eleven P one one N Y I A क्या है? हाल ही में चर्चा में आता है, न्यूज़पेपर्स में भी आया था। P one one N Y I A क्या है? यह एक दोस्तों क्षुद्र ग्रह है, ठीक है। तो और यह क्षुद्र ग्रह किसके द्वारा खोजा गया है? तो गढ़वाल विश्वविद्यालय के पांच छात्रों के द्वारा इसे खोजा गया है, P one one N Y I A क्षुद्र ग्रह को, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है किस राज्य सरकार को होम स्टे, साहसिक पर्यटन तथा पर्यटन निवेश प्रोत्साहन के लिए सर्वश्रेष्ठ स्टॉल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो उत्तराखंड सरकार को दोस्तों सर्वश्रेष्ठ होम स्टे, साहसिक पर्यटन तथा पर्यटन निवेश प्रोत्साहन के लिए सर्वश्रेष्ठ स्टॉल पुरस्कार, किसे? सर्वश्रेष्ठ स्टॉल पुरस्कार से उत्तराखंड को सम्मानित किया गया है। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों, किस राज्य को आपदा न्यूनीकरण और प्रबंध केंद्र का सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2020 प्रदान किया गया है? तो उत्तराखंड राज्य को आपदा न्यूनीकरण और प्रबंधन केंद्र का सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2020 प्रदान किया गया है। और उत्तराखंड में भी किस डिपार्टमेंट को किया गया है? तो disaster mitigation and management centre, जो उत्तराखंड को आपदा न्यूनीकरण और प्रबंध केंद्र का सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2020 प्रदान किया गया। और वहीं प्रश्न पूछा जाएगा कि सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2022 किसे प्रदान किया गया है? तो 2022 गुजरात को प्रदान किया गया है। तो सन आप जरूर देख लीजिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला हमारा प्रश्न है कि किस वर्ष से सुंदरलाल बहुगुणा प्रकृति एवं पर्यावरण संरक्षण पुरस्कार प्रदान किया जाएगा? तो 5 जून 2023 से प्रतिवर्ष, यानी कि अगले साल से प्रतिवर्ष सुंदरलाल बहुगुणा प्रकृति एवं पर्यावरण संरक्षण पुरस्कार प्रदान किया जाएगा। और ये दो श्रेणियों में दिया जाएगा, सरकारी श्रेणी और गैर सरकारी श्रेणी। प्रथम पुरस्कार को 3 लाख रुपए, द्वितीय पुरस्कार को और तृतीय सॉरी द्वितीय पुरस्कार को 2 लाख रुपए और तृतीय पुरस्कार को इसमें 1 लाख रुपए दिया जाएगा 5 जून 2023 से, ठीक है।
अगला हमारा प्रश्न है कि वर्ष 2022 का बसंत श्री सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? तो वर्ष 2022 के बसंत श्री सम्मान से इंदु भूषण कोच गांवे, किसे? इंदु भूषण कोच गांवे जी को सम्मानित किया गया है और ये एक प्रसिद्ध पर्यावरणविद और इतिहास साहित्यकार हैं, इसीलिए इन्हें वर्ष 2022 का बसंत श्री सम्मान से सम्मानित किया गया। किसे? इंदु भूषण कोच गांवे। याद रखना है प्रश्न, अच्छा प्रश्न है। अगला हमारा प्रश्न है, उत्तराखंड के किस या उत्तराखंड की किस छात्रा को केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय और रक्षा मंत्रालय द्वारा वीर गाथा पुरस्कार से नवाजा गया है? तो उत्तराखंड की छात्रा है कौन? आदिशा ग्रोवर। इन्हें केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय और रक्षा मंत्रालय के द्वारा वीर गाथा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है और इन्होंने टॉप 25 छात्राओं में सातवां स्थान प्राप्त किया है, ठीक है। और 8 लाख छात्रों में से मतलब इनका नाम टॉप 25 के लिए सिलेक्ट हुआ था और इनमें इन्होंने उसमें से वीर गाथा पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया है और सातवां जो स्थान इन्होंने उसमें प्राप्त किया है, ठीक है। और इन्हें पुरस्कार किस लिए मिला था? तो मेजर शैतान सिंह जी की पेंटिंग बनाने के लिए इन्हें यह पुरस्कार दिया गया था, किसका? वीर गाथा पुरस्कार। अगला और आज का हमारा करंट अफेयर का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि हाल ही में किसे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो हाल ही में अखिलेश चंद्र चमोला जी को, जो कि जिनका संबंध उत्तराखंड से ही है, ठीक है, इन्हें अखिलेश चंद्र चमोला जी को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ सम्मान से सम्मानित किया गया है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। अब यहाँ से एक और प्रश्न है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की शुरुआत कब और कहाँ से हुई थी? कब और कहाँ से हुई थी? इसका आंसर भी आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो ये थे दोस्तों फरवरी के कुछ महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स। देखिए करंट अफेयर्स तो बहुत सारी चीज़ें थी, तो जो जो भी क्वेश्चंस मुझे इंपॉर्टेंट लगे थे या जो एग्जाम में आ सकते हैं या न्यूज़पेपर्स के माध्यम से इन्फॉर्मेशन मैं कलेक्ट कर पाया था वो मैंने आप लोगों को बता दिए हैं। बाकी अगर कोई भी प्रश्न इसमें छूट गया होगा तो हम मार्च वाली वीडियो में इंक्लूड कर देंगे। बाकी दोस्तों आपको आज की ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आती है तो यार वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ में भी जरूर शेयर करें। अब हम ये तो हमारे करंट अफेयर्स हो गए, तो फरवरी माह के कुछ महत्वपूर्ण दिवसों के बारे में बात कर लेते हैं जो कि आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण हैं। जैसे कि 1 फरवरी को क्या मनाया जाता है? तटरक्षक दिवस मनाया जाता है 1 फरवरी को। 2 फरवरी को विश्व आर्द्र भूमि दिवस, वर्ल्ड वेटलैंड डे, बहुत महत्वपूर्ण है। 2 फरवरी वाला विश्व आर्द्र भूमि दिवस 2 फरवरी को मनाया जाता है। 4 फरवरी वाला भी बहुत महत्वपूर्ण है, विश्व कैंसर दिवस 4 फरवरी को मनाया जाता है। 9 फरवरी को सुरक्षित इंटरनेट दिवस मनाया जाता है। 10 फरवरी को राष्ट्रीय कर्मी मुक्ति दिवस मनाया जाता है। 12 फरवरी को राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस मनाया जाता है। और अगला और बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है कि 13 फरवरी विश्व रेडियो दिवस का मनाया जाता है, 13 फरवरी को मनाया जाता है। एग्जाम में पूछा जा चुका प्रश्न है UKSSSC के द्वारा। और राष्ट्रीय महिला दिवस भी 13 फरवरी को ही मनाया जाता है। पंडित दीनदयाल जी की पुण्यतिथि 14 फरवरी को मनाई जाती है। एकल जागरूकता दिवस 15 फरवरी को मनाया जाता है। विश्व सामाजिक न्याय दिवस 20 फरवरी को मनाया जाता है।
इक्कीस फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया जाता है, बहुत महत्वपूर्ण है भी अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस कब? इक्कीस फरवरी को। विश्व स्काउट दिवस बाईस फरवरी को मनाया जाता है। केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस चौबीस फरवरी को मनाया जाता है। और सबसे महत्वपूर्ण अट्ठाईस फरवरी राष्ट्रीय विज्ञान दिवस का मनाया जाता है। अट्ठाईस फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। तो ये थे फरवरी माह में मनाए जाने वाले कुछ महत्वपूर्ण दिवस। तो फरवरी माह की करंट अफेयर्स की वीडियो दोस्तों हमारी यहाँ पे कंप्लीट हो जाती है। बाकी आप लोग हमारे उत्तराखंड और हिंदी के किसी भी ऑनलाइन कोर्सेज से जुड़ने के लिए या टेस्ट सीरीज से जुड़ने के लिए या मॉक टेस्ट से जुड़ने के लिए प्ले स्टोर से हमारी application Uttarakhand GK very easy trick को जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you, thanks for watching video, see you next time, धन्यवाद।